C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है तीसरी कक्षा के लिए ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। तीसरा पाठ, Kuch Lena Kuch Dena. पृष्ठ Sankhya उनतीस। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है जिसमें किट्टू चींटा अपने घर को रंगना चाहता है। उसके घर में सौ कमरे हैं। तो चलो देखते हैं कि किट्टू चींटा अपने घर को किस प्रकार रंगता है। मैं किट्टू हूं, ये मेरा घर है। काफी बड़ा है ना? इसमें सौ कमरे हैं। इनमें से कुछ कमरों को रंगने में मेरी मदद करो। चलो कमरा दो से शुरू करें। कमरा बारह तक पहुंचने के लिए ऐसे चलते हैं। पहले दाईं तरफ चलकर दस तक पहुंचे, फिर ग्यारह पर गए और बस एक कदम और लो बारह पर पहुंच गए। अब कमरा बारह को रंग लिया। ये दो से बारह तक पहुंचने का एक रास्ता हुआ। क्या कोई और छोटा रास्ता हो सकता है? क्यों नहीं? दो से एक छलांग ऊपर लो, सीधे बारह पर पहुंच गए। दो से बारह तक की छलांग रिक्त स्थान कदम के Barabar है। यहां चित्र में किट्टू का घर दिखाया गया है, जिसे एक वर्ग के सौ Barabar खानों के रूप में दर्शाया गया है। पृष्ठ Sankhya तीस। अब चौदह से ऊपर एक छलांग लगाकर देखो। चौदह Jama दस Barabar चौबीस। इस कमरे में रंग भरो। मैं बाईस से इकतालीस तक कैसे पहुंचूंगा? दो छलांग में बाईस से बयालीस पर पहुंच जाऊंगा, फिर एक कदम बाएं। हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं, बाईस Jama बीस Barabar बयालीस, बयालीस Ghata एक Barabar इकतालीस। कुल मिलाकर कितने कदम हुए? रिक्त स्थान। तुम इस तरीके से भी जा सकते हो। बाईस से एक कदम बाएं लेकर इक्कीस पर पहुंचे, फिर दो छलांग ऊपर, लो पहुंच गए इकतालीस पर। बाईस Ghata एक Barabar इक्कीस, इक्कीस Jama बीस Barabar इकतालीस।
दस छलांग लगाकर हम पहुँचे चौदह पर और फिर हमने एक बार और दस की छलांग लगाई तो पहुँच गए चौबीस पर। हम बाईस पर हैं तो बाईस से एक छलांग दस की लगाई और पहुँच गए बत्तीस पर। फिर एक दस की छलांग लगाकर पहुँच गए बयालीस पर और बयालीस से एक कम यानी एक कदम पीछे आए तो पहुँचे इकतालीस पर। हम बाईस पर हैं और बाईस से एक कदम पीछे लेते हैं तो हम पहुँचे इक्कीस पर। फिर हमने दस की छलांग लगाई तो पहुँच गए इकतीस पर। और फिर एक बार और छलांग लगाई दस की तो पहुँच गए इकतालीस पर। मेरी खाने की चीज़ें ढूंढो, पहुंचो किट्टू के घर, ढूंढो जवाब। सुनो, एक मज़ेदार बात। माँ ने मुझे बताया कि कुछ कमरों में बढ़िया बढ़िया मिठाइयाँ हैं। इन कमरों को खोजने में मेरी मदद करो। कमरा संख्या या संख्याओं पर निशान लगाते जाओ। क, चौंतीस से दस कम रिक्त स्थान होगा। ख, तिरपन घटा बीस बराबर रिक्त स्थान। ग, इकतीस से ग्यारह ज़्यादा रिक्त स्थान होगा। शिक्षकों के लिए निर्देश। दस गुना दस संख्या ग्रिड दो अंकों की संख्याओं के जोड़ और घटाव के लिए एक उपयोगी साधन है। बच्चों को प्रोत्साहित करें कि वो ग्रिड के सहारे ऐसे जोड़ घटा के सवाल मुँह जुबानी करें। पृष्ठ संख्या इकतीस। घ, छियासठ से ग्यारह कम रिक्त स्थान होगा। ड़, बासठ जमा तेरह बराबर रिक्त स्थान। च, नवासी से तेईस कम रिक्त स्थान होगा। छ, दस से चालीस ज़्यादा रिक्त स्थान होगा। ज, अट्ठाईस में नौ जोड़ने से रिक्त स्थान आएगा। झ, नौ और चवालीस का जोड़ रिक्त स्थान होगा। ञ, अट्ठानवे में से चौंतीस कम करने पर रिक्त स्थान होगा। ट, चार और उससे सैंतीस ज़्यादा रिक्त स्थान हो जाएगा। और ठ, तिरासी में से पैंतीस निकाल देने पर हमें रिक्त स्थान मिलेगा।
यहाँ चित्र में किट्टू का घर दिखाया गया है, जिसे एक वर्ग के सौ बराबर खानों के रूप में दर्शाया गया है। पृष्ठ Sankhya बत्तीस। उदाहरण, सैंतालीस बराबर सैंतीस जमा दस, सैंतीस जमा नौ बराबर रिक्त स्थान। चींटी बोली, क्या इसके लिए कोई छोटा रास्ता है? पैंसठ घटा तीस बराबर रिक्त स्थान। पैंसठ घटा तीस बराबर रिक्त स्थान। चींटा बोला, क्या ये आसान रहेगा कि हम पहले छियालीस जमा बीस कर लें? रिक्त स्थान बराबर छियालीस जमा इक्कीस। चींटी बोली, तुम ये कैसे करोगे? रिक्त स्थान बराबर सत्तासी घटा तीस, छियासठ घटा रिक्त स्थान बराबर ग्यारह, पैंतालीस जमा रिक्त स्थान बराबर निन्यानवे, रिक्त स्थान जमा छब्बीस बराबर पचहत्तर, रिक्त स्थान घटा इक्कीस बराबर पैंतीस, छत्तीस बराबर रिक्त स्थान जमा नौ, चालीस जमा रिक्त स्थान बराबर छिहत्तर, अट्ठानवे बराबर रिक्त स्थान जमा पचास और सत्तानवे घटा रिक्त स्थान बराबर बीस। पृष्ठ Sankhya तैंतीस, झटपट जोड़। यहाँ एक दृश्य दिखाया गया है जिसमें फल वाली फल बेच रही है। अनीशा ने सैंतीस रुपए के सेब खरीदे, राजा ने इक्कीस रुपए के केले खरीदे। फल वाली ने कहा, सैंतीस का मतलब तीस और सात, इक्कीस का मतलब बीस और एक, इसलिए सैंतीस और इक्कीस मिलाकर अट्ठावन बनेंगे। तो अनीशा ने कहा, पहले दो तो समझ गई। राजा बोला, उसने सैंतीस और इक्कीस को फटाफट कैसे जोड़ दिया? चलो हम भी कोशिश करें। जरा इस जोड़ को देखो। छब्बीस जमा तिरतालीस, बीस जमा छह, छह इकाई के और बीस दहाई के, जमा चालीस जमा तीन, तीन इकाई और चालीस दहाई।
अब हम दहाई को इकट्ठा जोड़ते हैं और इकाई को इकट्ठा। तो 20 जमा 40 हुए 60 जमा 6 जमा 3 बराबर 9 तो 9 इकाई और 60 दहाई कुल मिलाकर हुए उनहत्तर। तो जवाब हुआ उनहत्तर। अनीशा ने सोचा, छब्बीस हुआ बीस जमा छह, तिरतालीस हुआ चालीस जमा तीन। और राजा ने सोचा, आगे आसान है, हम बीस जमा चालीस जोड़ेंगे और तीन जमा छह। पृष्ठ Sankhya चौंतीस। क्या तुम इसे किसी और तरीके से जोड़ सकते हो? बोलो कैसे? तैंतीस जमा छप्पन बराबर तीस जमा तीन जमा पचास जमा छह। तो इसमें हम दहाई को एक तरफ़ और इकाई को एक तरफ़ करके जोड़ते हैं। तो तीस जमा पचास बराबर अस्सी दहाई जमा तीन जमा छह बराबर नौ इकाई। तो अस्सी दहाई जमा नौ इकाई बराबर नवासी। जरा देखो कि क्या तुम इन सवालों को भी वैसे ही कर पाते हो। सैंतीस जमा बाईस बराबर तीस जमा सात जमा बीस जमा दो बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। तिहत्तर जमा चौबीस बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। आम मिर्च का खेल। एक जोड़ा पासा लो या इमली के दस बीज और उस पर आई संख्याओं को जोड़कर आगे और पीछे चलो। हर खिलाड़ी के लिए अलग अलग रंग का बटन लो। पन्नों पर बने बॉर्डर पर खेलो। अगर तुम आम पर पहुँचते हो तो तुम आगे जाओगे। अगर तुम मिर्च पर कदम रखते हो तो पीछे जाना पड़ेगा। देखो कौन पहले घर पहुँचता है।
पृष्ठ Sankhya पैंतीस। छप्पन जमा इक्कीस बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। राजा ने सोचा, छप्पन जमा इक्कीस बराबर छप्पन जमा बीस जमा एक बराबर सत्तावन जमा बीस बराबर सतहत्तर। आहा, मैं तो इसे इस तरीके से भी कर सकता हूँ। अब तुम इस जोड़ को अपने मन में करो। सीधे इन खानों में उत्तर लिखो। तैंतीस जमा बयालीस बराबर रिक्त स्थान। उन्नीस जमा इकसठ बराबर रिक्त स्थान। रिक्त स्थान बराबर अड़तालीस जमा बयालीस। रिक्त स्थान बराबर तैंतीस जमा सत्ताईस। रिक्त स्थान बराबर चौंतीस जमा तिरसठ। रिक्त स्थान बराबर तिरपन जमा चौसठ। पचपन जमा पच्चीस बराबर रिक्त स्थान। सड़सठ जमा पच्चीस बराबर रिक्त स्थान। और बहत्तर जमा छप्पन बराबर रिक्त स्थान। पृष्ठ Sankhya छत्तीस। मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ। एक बार एक शेर का बच्चा जंगल में रास्ता भूल गया। उसने रोना शुरू कर दिया और अपनी माँ को बुलाने लगा। एक बूढ़े हिरन को उस पर तरस आ गया। वो उसे अपने यहाँ ले आया, लेकिन उसे देखकर दूसरे हिरन डर गए। बाकी सब जानवर भी घबरा गए। खरगोश, गिलहरी, चिड़िया। हमारे बीच एक शेर? नहीं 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 नहीं, वो वो हमारे बच्चों को खा जाएगा। बूढ़े हिरन ने कहा, परेशान मत हो, मैं उसे समझा दूँगा। सुबह उठते ही शेर के बच्चे ने सबको धन्यवाद दिया और वहाँ से जाने लगा। खरगोश ने कहा, रुको, उसे ऐसे मत जाने दो। पहले गिन कर देखते हैं कि कहीं उसने हमें धोखा तो नहीं दिया। हम सब मिलकर दो सौ चालीस होने चाहिए। चलो गिने।
इसी पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें एक जंगल है और जंगल में सभी जानवर दिखाए गए हैं। टिल्लू ने खरगोश और हिरणों को गिना। खरगोश सत्ताईस और हिरन अड़तालीस थे। बूढ़े हिरन ने चिड़ियों और गिलहरियों को गिना। वहाँ पर एक सौ चौबीस चिड़ियाँ और अड़तीस गिलहरियाँ थीं। शिक्षकों के लिए निर्देश। संख्याओं के खेल वाले अध्याय में बच्चों ने टोकन कार्ड बनाए होंगे। लिखित सवाल करने से पहले जोड़ के अभ्यासों के लिए इन्हीं टोकन कार्डों का इस्तेमाल बच्चों से करवाएँ। पृष्ठ Sankhya सैंतीस। चलो जोड़ें और देखें कि वहाँ कितने हिरण और खरगोश हैं। हिरणों की Sankhya अड़तालीस, खरगोशों की Sankhya सत्ताईस, तो अड़तालीस जमा सत्ताईस। इसमें आठ इकाई के स्थान पर है और चार दहाई के स्थान पर, यानी दस दस के चार कार्ड और एक एक के आठ कार्ड, तो हो गए अड़तालीस। और सत्ताईस में सात इकाई के स्थान पर और दो दहाई के स्थान पर, अर्थात दस दस के दो कार्ड, अर्थात बीस, और एक एक के सात कार्ड, अर्थात सात। तो अब आगे बढ़ते हैं। अड़तालीस जमा सत्ताईस और इसमें हमने इकाई को पहले जोड़ा तो आठ जमा सात को एक साथ जोड़ेंगे तो हो गए पंद्रह। पंद्रह में पाँच इकाई के स्थान पर लिखेंगे और एक हासिल चार के ऊपर लगाएँगे। सारे एक साथ साथ रखते हैं तो हमें पंद्रह एक मिलेंगे। दस एक मिलाकर दस बनाएँगे और हमारे पास पाँच एक बचे रहेंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं। अड़तालीस में सत्ताईस को जोड़ते हुए हमने देखा कि आठ इकाई के स्थान पर है और चार दहाई के स्थान पर, मतलब दस दस के चार कार्ड और आठ इकाई अर्थात एक एक के आठ कार्ड।
और 27 में सात इकाई अर्थात एक एक के सात और दो दहाई अर्थात दस दस के दो कार्ड। तो 48 जमा 27 को जोड़ेंगे तो 8 जमा सात हुए 15 और पाँच को हम इकाई के स्थान पर लिखेंगे और एक हासिल चार के ऊपर लगाएँगे अर्थात दहाई के स्थान पर। तो एक जमा चार जमा दो Barabar सात। तो अड़तालीस जमा सत्ताईस मिलकर हुए पचहत्तर। अब सारे दस सात सात रखते हैं तो हमें सात दस मिलेंगे। इसलिए हिरणों और खरगोशों की कुल संख्या हुई पचहत्तर। पृष्ठ संख्या अड़तीस। इसी तरह हम 124 चिड़ियों और 38 गिलहरियों को जोड़ सकते हैं। पहले सारे एक साथ साथ रखकर दस का समूह अलग कर लेते हैं। चिड़ियों की संख्या 124 और गिलहरियों की संख्या 38। तो 124 में 100 का एक कार्ड, 10 दस के दो कार्ड और एक एक के चार कार्ड और 38 में 10 दस के तीन कार्ड और एक एक के आठ कार्ड। तो पहले हम इकाई को जोड़ेंगे तो 124 में चार और 38 में आठ, तो चार जमा आठ Barabar बारह। तो बारह में दो हम नीचे लिखेंगे और एक हासिल दो के ऊपर लिखेंगे। तो एक जमा दो जमा तीन हो गए छह और फिर एक का एक, तो ये हो गया एक सौ बासठ। फिर दस को सात रख लेते हैं और अंत में हमें सौ मिलता है। तो सौ यानी सैकड़ा एक, दस दहाई छह और दो इकाई, तो ये बन गया एक सौ बासठ। इसलिए गिलहरियों और चिड़ियों की कुल संख्या एक सौ बासठ है। हिरन और खरगोश की कुल संख्या पचहत्तर है। बूढ़े हिरन ने कहा, हमारी कुल संख्या 240 थी। देखो अब हम कुल मिलाकर कितने हैं। चींटे ने कहा, तुम अंदाजा लगाओ, शेर का बच्चा घर गया या नहीं? क्या शेर के बच्चे ने किसी जानवर को खा लिया था? इसका पता लगाने के लिए नीचे दिए गए खानों में जोड़ो। चिड़ियों और गिलहरियों की संख्या, रिक्त स्थान।
हिरणों और खरगोशों की Sankhya जमा रिक्त स्थान Barabar रिक्त स्थान। पृष्ठ Sankhya उनतालीस। कितने बल्ब? एक। एक कारखाने में पहले दिन 270 बल्ब बने, दूसरे दिन 123 बल्ब बने। कारखाने में कुल मिलाकर कितने बल्ब बने? पहले दिन 270 बल्ब बने, दूसरे दिन 123 बल्ब बने। तो चींटी ने सोचा, कुल कितने बल्ब होंगे? 270 जमा 123, क्या जोड़ 350 से Zyada होगा या 350 से कम होगा? हम्म, मुझे लगता है 270 और 100 मिलाकर 370 होंगे। जोड़ 350 से Zyada होगा। इस पृष्ठ पर कुछ चित्र दिए गए हैं। इन चित्रों में एक कारखाने का दृश्य है जिसमें बल्बों को बनते हुए दर्शाया गया है। हल। पहले दिन बने 270, दूसरे दिन बने जमा 123, तो कुल बल्ब बने, पहले हम इकाई को जोड़ेंगे, शून्य जमा तीन Barabar तीन। अब दहाई को सात जमा दो Barabar नौ, और अब सैकड़े को दो जमा एक Barabar तीन, तो कुल बल्ब बने तीन सौ तिरानवे। पृष्ठ Sankhya चालीस। इस पृष्ठ पर एक दृश्य दिखाया गया है जिसमें एक दुकानदार रफी अपनी दुकान पर मोमबत्तियां बेच रहा है और दुकान का नाम है रफी मोमबत्ती स्टोर। दो, दुकानदार रफी के पास एक सौ तिरपन मोमबत्तियां थीं। पारस ने उसे दो सौ सैंतीस मोमबत्तियां और दे दीं। अब रफी के पास कुल मिलाकर कितनी मोमबत्तियां हो गईं? चींटी ने सोचा, दो सौ सैंतीस जमा एक सौ तिरपन Barabar जोड़ चार सौ से Zyada होगा या चार सौ से कम होगा? हम्म।
तो आइए जोड़ें। दो सौ सैंतीस जमा एक सौ तिरपन Barabar रिक्त स्थान। इसी तरीके से नीचे दी गई कहानी के सवालों को हल करो। पहले सवाल को पढ़ो, फिर उसे अपने शब्दों में कहो और लिखने से पहले जवाब का अंदाजा लगाओ। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें एक रेलगाड़ी दिखाई गई है। क, एक ट्रेन के डिब्बे में 132 लोग हैं, दूसरे डिब्बे में एक सौ उनतीस लोग हैं। दोनों डिब्बों में कुल मिलाकर कितने लोग हैं? पृष्ठ Sankhya 41। इस पृष्ठ पर एक लड़का और लड़की पत्थर इकट्ठे करने का खेल खेल रहे हैं। ख, शानू को 138 पत्थर मिले, करीम को 44 पत्थर मिले। उन्हें कुल कितने पत्थर मिले? 138 जमा 44 Barabar रिक्त स्थान। इसी पृष्ठ पर एक दृश्य दिखाया गया है। इस दृश्य में एक शिक्षिका फलों की दो टोकरियों को देखकर कुछ लिख रही है। ग, एक शिक्षिका अपने स्कूल में यह पता लगाती है कि बच्चों को कौन से फल पसंद हैं। यहां पर चार खाने दिए गए हैं जिनमें लिखा है बच्चे, संतरा, आम और कुल। Ladkiyaan 136, आम 240, कुल रिक्त स्थान। Ladke संतरा 128, आम 243, कुल रिक्त स्थान। बच्चे संतरा रिक्त स्थान, बच्चे आम रिक्त स्थान। पता लगाओ क, कितने बच्चे ऐसे हैं जो संतरे पसंद करते हैं? ख, कितने बच्चे ऐसे हैं जो आम पसंद करते हैं? ग, कुल मिलाकर स्कूल में कितने बच्चे हैं? और घ, लड़कियों की Sankhya 350 से Zyada है या कम? पृष्ठ Sankhya 42। अभ्यास का समय। क, पहला 345 जमा बावन, दूसरा चार सौ बयानवे जमा उनतीस, तीसरा दो सौ पैंतालीस जमा तिरानवे, चौथा छह सौ तिरतालीस जमा तीन सौ पैंतालीस और पांचवा सात सौ पचास जमा दो सौ उन्नीस। ख, तीन सौ उन्नीस जमा तीन सौ तेईस बराबर रिक्त स्थान। तीन सौ चार जमा चार सौ छह बराबर रिक्त स्थान। तीन सौ तिरसठ जमा चार सौ छप्पन बराबर रिक्त स्थान। चार सौ सत्ताईस जमा दो सौ अड़तालीस बराबर रिक्त स्थान। छह सौ चौरासी जमा दो सौ बत्तीस बराबर रिक्त स्थान। पहेली, जोड़ है मेरा पक्का दोस्त, लड़ते हैं हम कभी नहीं, मुझको करके उसे बुलाओ, जांचो क्या मैं हूँ सही। खेल मन की बस। दो दोस्त इस खेल को खेलते हैं। तुम बस को देखो। हर बस स्टॉप पर कुछ लोग बस में चढ़ते हैं, कुछ उतरते हैं। कुल मिलाकर कितने लोग बस में हैं? मन में हल करो और चर्चा करो। वो दोस्त जो ठीक उत्तर देते हैं उन्हें कुछ Ank मिलते हैं। अपने अंकों की सूची बनाओ, जोड़कर पता लगाओ कौन जीता। पृष्ठ Sankhya तिरतालीस। हर Sankhya को लिखने के चार अलग-अलग तरीके पता लगाओ। चींटा बोला, अगर तुम पहले बॉक्स की सारी संख्याओं को जोड़ते हो तो तुम्हारा उत्तर हमेशा उनसठ आएगा। उनसठ अर्थात पचास जमा नौ, तीस जमा उनतीस, उन्नीस जमा चालीस और उनसठ जमा शून्य। तो अठहत्तर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान, तीस जमा रिक्त स्थान, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान, तिरासी रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान, रिक्त स्थान जमा तिरतालीस, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान और रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान। निन्यानवे रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान, रिक्त स्थान जमा उनतालीस, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान और रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान। एक सौ दो रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान और रिक्त स्थान जमा पचास। एक सौ अड़सठ। रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान रिक्त स्थान जमा अड़सठ और रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान। माथा पच्ची। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह की Sankhya को गोलों में इस तरह लिखो कि हर लाइन में लिखी संख्याओं का जोड़ बारह आए। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें एक त्रिभुज पर छह गोले दिखाए गए हैं। अब उत्तर दो। पृष्ठ Sankhya चवालीस। मिट्ठू के बस्ते तक पहुंचो। सभी सवालों को अपने मन में हल करो और खाने में लिखो। क, पिछहत्तर जमा बीस बराबर पिचानवे। ख, नब्बे जमा साठ बराबर एक सौ पचास। ग, पच्चीस जमा तीस जमा तीन बराबर रिक्त स्थान। घ, नौ जमा चालीस जमा इकतीस बराबर रिक्त स्थान। ण, पाँच सौ जमा दो सौ बराबर रिक्त स्थान। च, चार सौ जमा तीन सौ पचास बराबर रिक्त स्थान। छ, छह सौ सत्तर जमा एक सौ बीस बराबर रिक्त स्थान। ज, तीन सौ अस्सी जमा दो सौ दस बराबर रिक्त स्थान। झ, दो सौ पाँच जमा छह सौ पचास बराबर रिक्त स्थान। ञ, एक सौ अट्ठाईस जमा छह सौ बराबर रिक्त स्थान। ट, एक सौ पचास जमा उनहत्तर बराबर रिक्त स्थान। और ठ, सैंतीस जमा छियालीस जमा तीन बराबर रिक्त स्थान। इन जवाबों को क्रम से इस हरे बाग में ढूंढते जाओ। तुम्हारे जवाब सही होंगे, तभी तुम सही रास्ते से बस्ते तक पहुँच पाओगे, नहीं तो भटक जाओगे। पृष्ठ Sankhya 45 कार्ड खेल। एक दिन बबली और गोपू खेल रहे थे। बबली ने गोपू को अलग-अलग संख्याओं के तीन कार्ड दिए। उसने कार्डों को दो तरीकों से रखा। गोपू ने बबली से कहा, क्या तुम इन कार्डों को इन दो तरीकों के अलावा किसी और तरीके से भी रख सकते हो?
इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें बबली और गोपू दो बच्चे आपस में बातें कर रहे हैं। 150 घटा 120 बराबर 30 150 घटा 30 बराबर 120 बबली ने उसे इस तरीके से रखा। 120 जमा 30 बराबर 150 30 जमा 120 बराबर 150 क्यों? है ना मज़ेदार? ये खेल तुम भी खेल सकते हो। मान लो ये तुम्हारे कार्ड हैं। अब सोचो, संख्याओं को अलग-अलग तरह से लिखने के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं। क, पचास, सत्तर, बीस। रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। पचास, बीस, सत्तर। रिक्त स्थान घटा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। रिक्त स्थान घटा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। ख, तीस, बयालीस, बारह। रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। तीस, बयालीस, बारह। रिक्त स्थान घटा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। रिक्त स्थान घटा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। इसी के साथ तीसरा पाठ Kuch Lena Kuch Dena यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.